नमस्कार दोस्तों, एक बार आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel dear Guruji पर। I know आज थोड़ा सा लेट हो गया, थोड़ा सा पीडीएफ जो है सही हो रहा था, इस वजह से थोड़ा सा लेट हो गया। तो जितने लोग यहाँ पर जुड़े हैं सब लोग बता दीजिए आप सभी को मेरी आवाज़ जो है क्लियर आ रही कि नहीं आ रही है। चलिए भाई, जितने लोग यहाँ पर जुड़ रहे हैं आप सभी लोग बता दीजिए आप सभी को क्लास आवाज़ जो है सबको क्लियर आ रही है कि नहीं आ रही है। तो टाइमिंग याद रखिए दोस्तों, डेली एक बजे जो आपकी यहाँ पर क्लास होती है जीके वाली, आठ बजे रात को हिंदी की होती है, सुबह सात बजे जो आपकी क्लास मिली थी। तो ये तीन क्लासेस एटलीस्ट अभी चल रही हैं। दोपहर में दो बजे दो बजे मैथ की भी क्लास होती है, तो आप लोग ये टाइमिंग जो है याद रखिएगा। ये हमारा Telegram का ग्रुप है, तो अगर आपने अभी तक Telegram ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो जुड़ जाइए, वहाँ पर भी जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स जो है मैं ला करके देता रहता हूँ। अगर आपने अभी तक इंस्टा पे फॉलो नहीं किया, फॉलो कर लीजिए। डेली मेरी क्लासेज जो है अकेडमी पे भी चलती हैं, तो वहाँ भी मेरी क्लासेज जो है ले सकते हैं। सिंपली आपको ये कोड है डियर Guruji, इस कोड का यूज करना है और आप लोग मेरी क्लासेज जो है वहाँ पर बिल्कुल फ्री में ले सकते हैं। बहुत सारे आपको बेनिफिट्स हैं प्लस पर देखने को मिलते हैं। अगर आप लोग प्लस पे जुड़ते हैं, अभी आपका एक ऑफर भी चल रहा है, तो इस ऑफर का भी फायदा उठा सकते हैं प्लस में अगर आप जुड़ना चाहते हैं। अभी बहुत सारे, अभी लेखपाल का मिनी कोर्स, मिनी लेखपाल का क्रैश कोर्स, सब कुछ जो आपका स्टार्ट हो चुका है, तो आप लोग इससे जो है जुड़ सकते हैं। थोड़ा शेयर करो यार, जुड़ जाएँ लोग, उसके बाद जो क्लास को स्टार्ट करेंगे। कहाँ है सब लोग भाई? जोड़ो फटाफट, जोड़ो क्लास में, उसके बाद जो क्लास को स्टार्ट करते हैं। इतने जैसे वेटिंग में लगे हुए थे तब तक नहीं आए, अब जो है क्लास स्टार्ट हो गया, सब गायब वहाँ। भाई UPTET की मैथ की क्लास चल रही है, दो बजे जो क्लास चलती है वो सबके लिए, UPTET वालों के लिए भी है और आपके बीएड वालों के लिए भी, क्योंकि मैथ का सिलेबस सेम है। क्लास स्टार्ट हो चुकी है, तो सब लोग कहाँ हो, फटाफट जो है क्लास में आ जाइए फटाफट। सब लोग गायब हो अभी तक, सब लोग यहाँ पर चालीस लोग वेटिंग में लगे थे, हम सोचे थे अभी क्लास में जुड़ेंगे लोग। चलिए कोई बात नहीं, स्टार्ट करते हैं क्लास को। क्वेश्चन सभी को विजिबल है पहला वाला, सब लोग इसको देखिए और सभी लोग बताते हुए चलेंगे। इस प्रश्न का जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा। पहला क्वेश्चन है, जैनियों के पहले तीर्थकर बताइए कौन थे। चलिए अब आप लोग का वो प्रॉब्लम है मैंने जो है सॉल्व कर दिया है, इंग्लिश और हिंदी वाला। अभी दोनों लैंग्वेज में आपको जो है क्वेश्चन देखने को मिलते रहेंगे। तो भैया जैनियों के पहले तीर्थकर कौन थे, सभी लोग बताते हुए चलेंगे और शेयर करते हुए चलेंगे, ठीक है। एक मिनट भैया, एक मिनट रुक जा भाई, ये अलग ही मोबाइल मेरा काम करता है। टाइपिंग क्लास लाइव स्टार्ट हो चुकी है, तो सभी लोग क्लास में जो आ जाइए। This is not fair, सभी लोग क्लास में जो है लाइव जुड़ जाइए, क्लास स्टार्ट हो चुकी है।
तो भाई जैनियों के पहले तीर्थकर बताइए कौन थे? तो भैया जैनियों के जो पहले तीर्थकर थे ऋषभ देव जी थे। कौन थे भाई? ऋषभ देव जी थे। तो जितने लोगों ने यहाँ पर ऋषभ देव जवाब दिया है वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। ऑप्शन नंबर जितने लोगों ने यहाँ पर जवाब दिया है सी वाला, फोर वाला, वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा, कितनी बार बताओ क्लास की टाइमिंग एक बजे चलती है, ठीक है। ये क्लास मैं एक बार लिख देता हूँ, ये डेली पीएम जो है डेली जीके की क्लास जो आपकी एक पीएम पे चलती है। यहाँ पर एक मिनट जो है मैं इसको बड़ा कर देता हूँ जिससे सबको जो है दिखे ये क्लास की टाइमिंग। अब दिख रही है ना क्लास की टाइमिंग, अब तो कोई दिक्कत नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि त्रिपिटक धार्मिक ग्रंथ है किनका भाई? त्रिपिटक जो है धार्मिक ग्रंथ किनका है? सभी लोग बताते हुए चलेंगे भाई, शेयर करते हुए चलिए वीडियो को धड़ाधड़, और लाइक वाइक कर दो यार, इतनी मेहनत से देखिए। बढ़िया बढ़िया अब आप लोग के लिए पीडीएफ जो है बना बना करके लेके आ रहा हूँ, जिससे जैसे आप लोग को हर चीज़ जो है अच्छे से मिलती रहे, लेकिन आप लोग जो है इन सब चीज़ों पे फोकस नहीं कर रहे हैं। हाँ, त्रिपिटक धार्मिक ग्रंथ जो है आपका किनका है? तो दो नंबर क्वेश्चन का जो सही उत्तर आपको हो जाएगा भाई बौद्धों का है। त्रिपिटक की बात करते हैं भाई, ये ग्रंथ जो है पाली भाषा में है, बौद्धों का ये ग्रंथ है, तो ऑप्शन नंबर जो इसका दो दिया गया बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा, बताइएगा निम्नलिखित में से कौन सा, निम्नलिखित में जैन धर्म का कौन सा त्रिरत्न नहीं है? जैन धर्म में त्रिरत्न है, देखिए बौद्ध धर्म में त्रिपिटक है, जैन धर्म में त्रिरत्न है, तो यहाँ पर कौन सा जो है त्रिरत्न नहीं है? सभी लोग बताते हुए चलेंगे। इसका जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर तीन है, जवाब देखिए आना शुरू हो गया है। सही विश्वास सही ज्ञान, या सम्यक विश्वास सम्यक ज्ञान सम्यक आचरण होता है, बट सम्यक दृष्टि यहाँ पर अगर हम बात करते हैं, त्रिरत्न की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर सम्यक जो दृष्टि दिया गया, सम्यक ज्ञान है, सम्यक चरित्र है, सम्यक चरित्र मतलब आचरण हो गया, सम्यक विश्वास है, लेकिन यहाँ पर जो आपका दिया गया है थ्री वाला ऑप्शन, ये जो यहाँ पर करेक्ट नहीं होगा। ऑप्शन नंबर जी तो यहाँ पर जवाब दिया है थ्री वाला, वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा और सब लोग बताइएगा। अजंता की चित्रकारी निम्नलिखित में से किससे प्रेरित है? अजंता की चित्रकारी किसमें वीडियो की क्वालिटी बढ़ा लो भाई, तब तो साफ दिखेगा ना वीडियो। या वीडियो एक तो आप लोग आप लोग के लिए हिंदी इंग्लिश में दोनों लेकर के आओ, ऊपर ऊपर से क्वालिटी नहीं क्लियर दिख रहा है। खुशी यशवंती जी, भगवान ने या आपको इंटरनेट ने जो है यूट्यूब ने वीडियो की क्वालिटी बढ़ाने का एक ऑप्शन दिया है, तो वीडियो की क्वालिटी बढ़ा करके देखो तो साफ दिखेगा, नहीं तो कुछ नहीं दिखने वाला है, ठीक है। अजंता की चित्रकारी निम्नलिखित में से किससे प्रेरित है? तो दोस्तों याद रखिएगा दयालु बुद्ध से, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अजंता की चित्रकारी जो है दयालु बुद्ध से प्रेरित है। ऑप्शन नंबर जो इसका ए दिया गया है यहाँ पर, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया, ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखेंगे और सब लोग बताते हुए चलेंगे। निम्नलिखित में से कौन संस्कृत का प्रथम व्याकरणविद था? संस्कृत के प्रथम व्याकरणविद बताइए कौन थे? सभी लोग बताते हुए चलेंगे। इसका जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? चलिए सभी लोग यहाँ पर जवाब जो देते हुए चलिएगा। और काफ़ी लोग यहाँ पर देखिए जुड़ नहीं रहे हैं क्लास से भाई, क्लास में जुड़ने का प्रयास करो भाई। चलिए।
बिल्कुल सही बात सर। तो संस्कृत के पहले जो आपके यहाँ पर व्याकरणविद थे पाणिनि, जितने लोग पाणिनि जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट जाएंगे। इन्होंने अष्टाध्यायी की रचना की थी। किसकी रचना की थी भाई? अष्टाध्यायी की रचना की थी। तो ये चीज़ जो है याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा कि गौतम बुद्ध कौन से गणराज्य के थे। क्वेश्चन नंबर छः है, सभी लोग बताते हुए चलिएगा। जिसको भी क्लियर नहीं दिख रहा है वीडियो क्वालिटी बढ़ाओ, क्लियर दिखेगा यार। हम्म, कैसे नहीं दिखेगा क्लियर? चलिए जवाब देखिए आना शुरू हो भाई। गौतम बुद्ध जो है कौन से गणराज्य के थे? तो गौतम बुद्ध की अगर हम बात करते हैं भाई, इनका जन्म जो है एक क्षत्रिय के रूप में हुआ था, शाक्य वंश के बेसिकली थे ये। तो जितने लोग यहाँ पर शाक्य जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर बी वाला, ठीक है। Gautam Buddha belong to which republic, तो शाक्य रिपब्लिक से रिलेटेड थे। तो ऑप्शन नंबर दो जितने लोग जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा और सभी लोग यहाँ पर जवाब जो है देते हुए चलिएगा। बुद्ध का अर्थ बताइए क्या होता है सर जी? बुद्ध का अर्थ फटाफट बताते हुए चलेंगे, क्या होता है सर? चलिए क्वेश्चन नंबर सात है, जवाब देखिए आना शुरू हो गया। तो भाई बुद्ध का मतलब होता है ज्ञान प्राप्त, एक्वायर्ड नॉलेज। बुद्धा मीन्स क्या होता है भाई? ज्ञान प्राप्त होना। तो जितने लोगों ने यहाँ पर जवाब दिया ऑप्शन नंबर दोस्तों ए वाला, वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। सात नंबर क्वेश्चन में ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। बुद्धा को जो है पैंतीस वर्ष की एज में, कई बार आपके पेपर में आता भाई, बुद्धा को कब भाई? पैंतीस वर्ष की एज में जो ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। तो ये पॉइंट याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट पॉइंट है। पैंतीस वर्ष की अवस्था में इनको जो है ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। तो ऑप्शन नंबर जो इसका ए दिया गया बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है। बुद्ध को प्रबोध या वही ज्ञान की प्राप्ति या इनलाइटमेंट, देखिए कोई भी हिंदी समझ में नहीं इसका इंग्लिश देख लीजिए। बुद्ध को प्रबोध कहाँ प्राप्त हुआ था? Where did Buddha attain enlightenment. चलिए इसका जवाब जो देते हुए चलेंगे भाई, बहुत ही आसान सा प्रश्न है, जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो भैया बुद्ध को प्रबोध जो है बोध गया में, कहाँ पे भाई? बोध गया में प्राप्त हुआ था। तो ये पॉइंट जो याद रखिएगा, कहाँ प्राप्त हुआ था भाई? बोध गया में प्राप्त हुआ था। तो ऑप्शन नंबर जो इसका दिया गया है दो वाला, वो यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा और सभी लोग जवाब जो देते हुए चलिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत में में लिखित सबसे बाद वाला बौद्ध धर्म का ग्रंथ है, यानी कि सबसे बाद में लिखा गया बौद्ध धर्म बताइए कौन सा है। देखिए मैं एक चीज लिख दूं क्या, वीडियो की क्वालिटी बढ़ा करके देखो तब साफ दिखाई पड़ेगा, नहीं तो फिर जो है दिक्कत होगा। और एक लोग यहाँ पर कमेंट कर रहे हैं बार बार, मतलब आ, क्या नाम है आ, कि बत्तीस साल में ज्ञान प्राप्त हुआ था, तो नहीं भैया पैंतीस साल में ज्ञान प्राप्त हुआ था। पढ़ लीजिए अच्छे से, डेली आप लोग कॉपी पेस्ट करोगे तो ऐसा नहीं कि हर चीज़ सही कर दूंगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, सभी लोग बताते हुए चलिएगा। भारत में सबसे बाद वाला बौद्ध धर्म का ग्रंथ बताइए कौन सा है। तो यहाँ पर कौन सा सही उत्तर आपका हो जाएगा? नौ नंबर क्वेश्चन में आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो इसका फोर वाला दिया गया, वाम सात पाकसिनी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो इसका फोर दिया गया है यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि बुद्ध के उपदेश किस भाषा में है? बुद्ध के उपदेश जो है किस भाषा में है? इस प्रश्न का जो सही उत्तर आपका क्या हो सकता है? क्वेश्चन नंबर दस है, इसका जवाब जो देते हुए चलेंगे। बुद्ध के उपदेश जो है पाली भाषा में, ठीक है, पाली लैंग्वेज में है, पाली यहाँ पर जो है करेक्ट हो जाएगा। तो जितने लोग पाली जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर थ्री वाला, वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। किस भाषा में भाई आपके? पाली लैंग्वेज में है, तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर जो है करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कह रहा है कि प्रारंभिक बौद्ध धर्म ग्रंथों की रचना किसमें की गई है? प्रारंभिक बौद्ध धर्म ग्रंथों की रचना जो है किसमें की गई है? सभी लोग बताते हुए चलेंगे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह दिया गया है, जवाब देखिए आना शुरू हो गया। तो प्रारंभिक बौद्ध धर्म ग्रंथों की रचना जो है पाली भाषा में किया गया। किसमें किया गया आपका? पाली भाषा में किया गया। तो पाली जितने लोग जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। चलिए बहुत ही अच्छी बात है। अगला क्वेश्चन है, थोड़ा सा ये छोटा होगा क्योंकि क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है, मैं पढ़ देता हूँ भाई। देखो, बौद्ध धर्म निम्नलिखित में से किन मतों पर विश्वास करता है? बट वीडियो की क्वालिटी अगर आपकी थोड़ी सी हाई होगी तो आपको ये भी दिखेगा साफ, ठीक है। अगर वीडियो की क्वालिटी कम से कम दो सौ तीन सौ साठ होगा तो भी आपको ये जो है बिल्कुल क्लियर दिख रहा होगा। मैं पढ़ देता हूँ भाई। पहला ऑप्शन है दुनिया दुखों से भरी है, the world is full of sorrows. दुनिया लोगों को दुख की इच्छाओं के आ, लोगों को दुख उनकी इच्छा, देखो दुनिया दुखों से भरी है, इन मत पे विश्वास करता था। जो लोगों को दुख होते हैं उनकी इच्छाओं, ठीक है, उनकी जो तृष्णा होती है, इच्छा होती है, उसकी वजह से होता है। और यदि इच्छाओं पर काबू पा लिया जाए तो निर्वाण मिल जाएगा। तो ये तीन कथन तो बिल्कुल सही है। और ईश्वर आत्मा के अस्तित्व को स्वीकार करना, ये इन्होंने स्वीकार नहीं किया था। तो तीन कथन यहाँ पर सही है, ए बी सी, ठीक है। तीन कथन यहाँ पर जो है सही हो जाएंगे। तो ए बी सी जितने जवाब दिया है वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। ऑप्शन नंबर जो इसका दिया गया सी वाला यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अलेक्जेंडर और पोरस ने लड़ाई लड़ी थी। अलेक्जेंडर ने और पोरस ने लड़ाई लड़ी थी किस नदी के तट पर भाई? इसका जवाब जो देते हुए चलेंगे, अलेक्जेंडर और पोरस ने लड़ाई लड़ी थी झेलम नदी या रावी नदी या पानीपत या तराइन, ठीक है। क्वालिटी बढ़ाओगे तो साफ दिखेगा। हर क्लास में आपको ये चीज़ अगर बताना पड़े तो फिर भाई आप लोग को, आप लोग ऑनलाइन पे आते हो तो थोड़ा बहुत ये सब ज्ञान ले लिया करो भाई। अलेक्जेंडर और पोरस ने लड़ाई लड़ाई लड़ी थी, तो भैया याद रखिएगा किस नदी के तट पर? झेलम नदी के तट पर, ठीक है। सिकंदर की अगर हम बात करते हैं, अलेक्जेंडर की अगर हम बात करते हैं, तो इसका युद्ध जो है पंजाब के शासक पोरस के साथ युद्ध हुआ था। और ये जो है झेलम या उसको वितस्ता उसमें बोला जाता था, या हाइड स्पीच का भी युद्ध बोलते हैं, उसी युद्ध के नाम से आया था क्योंकि उसी नदी के किनारे यहाँ पर लड़ाई हुआ था। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, सिकंदर के मृत्यु के बाद उसके साम्राज्य का पूर्वी भाग किसके अधीन चला गया? क्वेश्चन नंबर चौदह है, सभी लोग बताते हुए चलेंगे। सिकंदर की मृत्यु के बाद उसके साम्राज्य का पूर्वी भाग जो है किसके अधीन चला गया? क्वेश्चन नंबर चौदह है, सभी लोग बताते हुए चलेंगे। इस प्रश्न का जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा भाई?
चलिए क्वेश्चन नंबर आपके यहाँ पर चौदह दिया गया, जवाब देखिए आना शुरू हो गया है। तो भैया सेल्यूकस निकेटर, ठीक है, जितने लोगों ने सेल्यूकस निकेटर जवाब दिया भाई, सिकंदर की मृत्यु के बाद जो है उसके पूर्वी प्रदेशों का जो भाग है सेल्यूकस निकेटर के अधीन चला गया और सेल्यूकस निकेटर ने ही सिंध नदी पार करके चंद्रगुप्त मौर्य से युद्ध किया था और हार गया था। तो ऑप्शन नंबर जितने लोगों ने यहाँ पर जवाब दिया है फर्स्ट वाला सेल्यूकस निकेटर, वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, जितने लोगों ने यहाँ पर ऑप्शन नंबर फर्स्ट जवाब दिया है वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। क्लियर है सर? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि उन स्तंभदार भवना को, भवन को क्या कहते हैं? भवन होगा यहाँ पर, क्या कहते हैं जिनमें वोट बिच्छू पूजा करते हैं? चलिए भाई यहाँ पर इस क्वेश्चन को समझिएगा, यहाँ पर वोट बिच्छू पूछा गया है जिनमें वोट बिच्छू पूजा करते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन का जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? चलिए भाई तो यहाँ पर पंद्रह नंबर क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर यहाँ पर जो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा चैत्य बोला जाता है। ठीक है, जिसमें वोट भिक्षु पूजा करते हैं उनको चैत्य बोला जाता है। तो ऑप्शन नंबर जीत चैत्य कह सकते हैं एक सिरे पर स्तूप के साथ एक बौद्ध पूजा का स्थल है, या जहाँ पर बौद्ध के लोग जो है पूजा करते हैं, प्रार्थना करते हैं, उनका स्तर है, स्थल है। तो ऑप्शन नंबर जितने लोगों ने यहाँ पर जवाब दिया है सेकंड वाला, वो लोग करेक्ट हो जाएंगे। इच्छा सब कष्टों का कारण है, इसका प्रचार करने वाला प्रथम धर्म कौन सा है? चलिए भाई क्वेश्चन नंबर सोलह है, सभी लोग बताते हुए चलिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह का जो सही उत्तर आपका हो जाएगा भाई, इच्छा सब कष्टों का कारण है, बौद्ध धर्म ने बताया था। ठीक है, किस धर्म ने बताया था भाई? बौद्ध धर्म ने बताया था। तो ऑप्शन नंबर जितने लोगों ने यहाँ पर जवाब दिया बौद्ध धर्म, वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, ऑप्शन नंबर जितने लोग ने यहाँ पर ए जवाब दिया है फर्स्ट वाला, वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा शासक बुद्ध का समकालीन था? बुद्ध समझते ना, बुद्ध कौन था भाई? महात्मा बुद्ध का समकालीन बताइए कौन सा शासक था? तो भाई अगर हम बात करते हैं, इसके पहले का सोलह नंबर क्वेश्चन हो गया था ना, सोलह हो गया, ठीक है। महात्मा बुद्ध की अगर हम बात करते हैं तो भाई इनका जन्म कब हुआ था? पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व हुआ था। कब हुआ था भाई? पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व जो इनका जन्म हुआ था। और इनके जन्म की अगर हम बात करते हैं तो इस समय जो है कह सकते हैं बिंबिसार का शासन चल रहा था। मगध साम्राज्य के जो शासक थे बिंबिसार, उनका शासन चल रहा था। तो ऑप्शन नंबर जितने लोगों ने यहाँ पर जवाब दिया है दो वाला, वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, जितने लोगों ने दो जवाब दिया है वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, बुद्ध के जन्म के और पूर्व के जन्म की कहानियाँ किसमें संकलित हैं? बुद्ध के जन्म और उसके पूर्व जन्म की कहानियाँ जो है किसमें संकलित हैं? The stories of Buddha's birth and his previous birth are compiled in. Question number आपका अठारह दिया गया है, सभी लोग इसका जवाब जो देते हुए चलेंगे भाई। जिसको कोई भी हिंदी समझ ना आए इंग्लिश जो है देखते हुए चलेंगे, कोई दिक्कत हो बताते हुए चलेंगे भाई। क्वेश्चन नंबर अठारह का जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा भाई? आपका जातक कथाएं। ठीक है, जातक कथाएं, यहाँ पर ऑप्शन थोड़ा सा नहीं दिख रहा होगा, मैं सही कर देता हूँ भाई। जो है जातक कथाएं अभी दिख रहा ना भाई?
जातक कथाएं जो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो इसका फोर वाला दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कह रहा है कि प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित किया गया था? प्रथम बौद्ध परिषद जो है आपका कहाँ पर आयोजित किया गया था? Where was the first Buddhist council held? Held मतलब होता है आयोजित करना। तो यहाँ पर देखिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं, देखिए प्रथम बौद्ध परिषद की बात करते हैं तो राजगृह कश्मीर में, देखिए टोटल आपके चार बौद्ध परिषद हुए थे, ठीक है। कितने बौद्ध परिषद हुए थे? चार बौद्ध परिषद हुए थे, परिषद हुए थे, जिसमें से जो है बौद्ध संगीति भी इसको बोलते हैं। पहला जो है आपका राजगृह में हुआ था, फर्स्ट वाला जो आपका राजगृह में हुआ था, ठीक है, राजगृह में हुआ था। दूसरे की बात करते हैं तो वैशाली में हुआ था, सेकंड वाला जो आपका वैशाली में हुआ था। थर्ड की बात करते हैं तो पाटलिपुत्र में हुआ था। चतुर्थ की बात करते हैं तो कश्मीर में हुआ था। तो ये चीज़ें याद रखिएगा। राजगृह राजगीर इस नाम से भी हम लोग जानते हैं। इसकी अध्यक्षता जो है महाकश्यप ने किया था। इसकी अध्यक्षता किसने की थी? महाकश्यप ने की थी। तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है सर। अगला क्वेश्चन है, बुद्ध के प्रथम प्रवचन जो है को क्या कहा जाता है भाई? बुद्ध के प्रचन प्रवचन को जो है क्या कहा जाता है? सभी लोग क्वेश्चन नंबर बीस का जवाब जो है देते हुए चलेंगे। इसका जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा भाई? फटाफट जवाब जो देते हुए चलिएगा। इसका जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? बुद्ध के प्रथम प्रवचन को क्या कहा जाता है? जवाब देखिए आना शुरू हो गया है। तो भाई बीस नंबर क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो बुद्ध का जो प्रथम प्रवचन था वो बेसिकली कहा जाता है आपका धर्म चक्र प्रवर्तन सूत्र, यानी कि धर्म चक्र प्रवर्तन। शुद्ध हिंदी में अगर देखा है तो धर्म चक्र प्रवर्तन होता है, संस्कृत में धर्म चक्र चक्र पवर्तन सूत्र, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो इसका दो दिया गया बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बुद्ध धम्म और संघ ये मिलकर क्या कहलाते हैं भाई? बुद्ध धम्म और संघ ये मिलकर क्या कहलाते हैं? क्वेश्चन नंबर इक्कीस दिया गया है, सब लोग बताते हुए चलेंगे। इक्कीस नंबर क्वेश्चन का जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा भाई? पहला जो अपना उन्होंने उपदेश दिया था वो सारनाथ में दिया था। क्यों रोना आ रहा भाई? पहला उपदेश सारनाथ में दिया था, वो क्या कहलाता है ये पूछा गया है। थोड़ा सा पढ़ाई वढ़ाई किए होते तो आज यहाँ पे नहीं होते, मतलब आज यहाँ पे ऐसे रो नहीं रहे होते हैं। इक्कीस नंबर क्वेश्चन में आपके क्या हो जाएगा भाई? इक्कीस में हो जाएगा त्रिरत्न, ठीक है। बुद्ध धम्म और संघ ये मिलकर जो आपके त्रिरत्न कहलाते हैं, तो ऑप्शन नंबर जो इसका ए दिया गया है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि मिलिंद पन्हा या मिलिंद पान्हो जो है आपका क्या है भाई? बाईस नंबर क्वेश्चन सभी लोग बताते हुए चलेंगे भाई। मिलिंद पन्हो या मिलिंद के जो प्रश्न है याद रखिएगा, मिलिंद पन्हो का मतलब होता है मिलिंद के प्रश्न। सौ ईसा पूर्व का एक बौद्ध काव्य है जिसमें भारतीय यूनानी राजा मिनांडर प्रथम के प्रश्नों का उत्तर जो है बौद्ध विद्वान नागसेन के द्वारा जो है दिया गया है। तो यहाँ पर कह सकते हैं एक क्या है, बौद्ध का ग्रंथ कह सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, बौद्ध ग्रंथ है। तो ऑप्शन नंबर जितने लोगों ने यहाँ पर फोर जवाब दिया है वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ठीक सर। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा संप्रदाय बौद्ध धर्म का नहीं है?
कौन सा संप्रदाय जो है किसका नहीं है भाई आपका? बौद्ध धर्म का नहीं है। बढ़िया प्रश्न है, सभी लोग बताते हुए चलेंगे भाई। महायान, हीनयान, दिगंबर, थेरवाद, सभी को पता होना चाहिए भाई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तेईस नंबर क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर जो दिगंबर दिया गया है, दिगंबर और आपका जो आपका होता है ये आपका जो है दिगंबर जैन धर्म से संबंधित है, ठीक है। दिगंबर जो है जैन धर्म के जो दो संप्रदाय हैं, श्वेतांबर और दिगंबर, श्वेतांबर और दिगंबर उनसे संबंधित है, उन जो जैन धर्म में आता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जितने लोगों ने यहाँ पर जवाब दिया है थ्री वाला, वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ठीक सर। अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि महावीर का प्रथम शिष्य बताइए कौन था? महावीर स्वामी जी का प्रथम शिष्य बताइए कौन था? भद्रबाहु, स्थूलभद्र, चारवाक या जमाली। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, सभी लोग बताते हुए चलेंगे। तो भाई महावीर स्वामी, वर्धमान महावीर स्वामी जी को जेना के नाम से भी जानते हैं। एक चीज़ याद रखिएगा, इनको जेना के नाम से भी हम लोग जानते हैं। और जेना शब्द का मूल अर्थ होता है विजेता, ठीक है। और इनके प्रथम अगर हम बात करते हैं किसके भाई, इनके अगर हम बात करते हैं प्रथम शिष्य के बारे में, तो इनका नाम था जमाली। क्या नाम था भाई? शिष्य जमाली इनका नाम था। ये महावीर भगवान जो महावीर थे, महावीर स्वामी जी थे, उनके दामाद भी थे, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो ऑप्शन नंबर जो इसका फोर है करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पर, वर्धमान महावीर को और किस नाम से विख्यात? अभी मैंने आपको इसके पहले बताया भाई। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, सभी लोग बताते हुए चलेंगे भाई, वर्धमान महावीर और किस नाम से विख्यात हैं? सभी लोग बताते हुए चलिएगा। इस प्रश्न का जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? चलिए जवाब देखिए, क्वेश्चन नंबर पच्चीस का आना शुरू हो गया। तो भाई वर्धमान महावीर की अगर हम बात करते हैं तो ये जेना के नाम से, अभी जस्ट आपको बताया गया भाई, जेना के नाम से जो है विख्यात है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। जेना शब्द का मूल अर्थ होता है विजेता, मैंने अभी आपको बता दिया था। तो ऑप्शन नंबर जो इसका फर्स्ट दिया गया बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जेना शब्द से ही जैन की उत्पत्ति हुई है, जेना शब्द से ही जो है जैन शब्द की जो उत्पत्ति है जेना शब्द से ही हुई है। अगला क्वेश्चन पूछा गया, तिब्बत में बौद्ध धर्म का प्रचार करने वाले बौद्ध भिक्षु कौन थे? तिब्बत में बौद्ध धर्म का प्रचार करने वाले बौद्ध भिक्षु जो है कौन थे? चलिए ये भी बढ़िया प्रश्न है, सभी लोग बताते हुए चलिएगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस दिया गया है। अभी जो है पीडीएफ सही है ना? अब तो हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको मिल रहा है, सभी लोग बताते हुए चले गए। अभी तो पीडीएफ सही मिल रहा है ना, बिल्कुल परफेक्ट है ना। इसका जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा, who were the Buddhist monk who preached Buddhism in Tibet, यानी कि तिब्बत में जिन्होंने जो है बुद्धिस्ट धर्म का प्रचार किया था। तो क्वेश्चन नंबर छब्बीस का जो सही उत्तर आपका हो जाएगा, पद्म संभव नाम था उनका। क्या नाम था भाई? पद्म संभवा। ऑप्शन नंबर जो इसका फोर दिया गया है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है सर। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया। नागार्जुन कुछ लोग जवाब दे रहे हैं, बट यहाँ पर पद्म संभव जो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। पद्म संभव ने कई बौद्ध ग्रंथों का तिब्बती भाषा में अनुवाद भी किया है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जितने लोगों ने यहाँ पर जवाब दिया है फोर वाला, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे।
अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि गौतम बुद्ध का जन्म स्थान किसके द्वारा अंकित किया गया? By whom the place of birth of Gautam Buddha is marked. ठीक है, गौतम बुद्ध का जो जन्म स्थान है किसके द्वारा जो है मार्क किया गया, अंकित किया गया? तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं गौतम बुद्ध के जन्म स्थान की बात करते हैं तो यहाँ पर हो जाएगा बौद्ध मठ, बौद्ध सॉरी माफ़ कीजिएगा, जन्म स्थान की बात हो रही है ना, तो अशोक मौर्य का जो रुम्मिनदेई स्तंभ है, ठीक है, अशोक मौर्य का जो रुम्मिनदेई स्तंभ है इसके द्वारा बेसिकली किया गया। तो ऑप्शन नंबर जितने लोगों ने यहाँ पर दो जवाब दिया है वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, क्योंकि लुम्बिनी जो है ये भगवान बुद्ध का जन्म स्थान है और उनके सम्मान में ही जो है भारत के जो महान शासक थे मौर्य सम्राट अशोक थे, उन्होंने लुम्बिनी में अपनी तीर्थ यात्रा के दौरान एक स्तंभ बनाया था। ठीक है, क्या बनाया था? एक स्तंभ बनाया था, रुम्मिनदेई का स्तंभ के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर जो इसका दो दिया गया है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए भाई, बिल्कुल अंजलि जी। अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि भारतीय इतिहास के निम्नलिखित युगों में से किसके दौरान क्षत्रिय एक विशिष्ट पहचान रखते थे? चलिए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस दिया गया है कि भारतीय इतिहास के निम्नलिखित युगों के युगों में से किसके दौरान जो है क्षत्रिय एक विशिष्ट पहचान रखते थे। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, सभी लोग बताते हुए चलेंगे। अट्ठाईस का जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा भाई? अट्ठाईस की अगर हम बात करते हैं तो अट्ठाईस नंबर में जो सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, बुद्ध के युग में। ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर जितने लोगों ने यहाँ पर फर्स्ट जवाब दिया है बुद्ध के युग में, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, न्याय सूत्र किसने लिखा है? न्याय सूत्र, हु रोट न्याय सूत्रा, व्यास, गौतम, कपिल या चरक। चलिए इस प्रश्न का जवाब जो देते हुए चलेंगे भाई, न्याय सूत्र किसने लिखा है? क्वेश्चन नंबर उनतीस है, जवाब देखिए आना शुरू हो गया है। तो न्याय सूत्र की अगर हम बात करते हैं तो ये गौतम ने लिखा है। ठीक है, किसने लिखा है भाई आपका? गौतम ने लिखा है। तो ऑप्शन नंबर जो इससे दो जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। न्याय सूत्र की बात करते हैं तो गौतम ने लिखा है, तो ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तीस है, सभी लोग बताते हुए चलिएगा। जैन और बौद्ध धर्म के समय कितने आश्रमों को मान्यता प्राप्त हुई थी? चलिए एक मिनट रुक जाइए भाई, सभी लोग जो यहाँ पर जवाब जो देने का प्रयास करेंगे, इसका जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? जैन और बौद्ध धर्म के समय कितने आश्रमों को मान्यता प्राप्त हुई थी? क्वेश्चन नंबर तीस है, जवाब देखिए आना शुरू हो गया है। तो टोटल चार आश्रमों को, ठीक है, कितने आश्रमों को भाई? भाई अगर हम बात करते हैं जैन धर्म और बौद्ध धर्म जब लोकप्रिय हो रहे थे तो ब्राह्मणों ने आश्रमों की व्यवस्था विकसित की थी। ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास, ये चार आश्रमों की व्यवस्था की थी। तो ऑप्शन नंबर जितने लोगों ने यहाँ पर जवाब दिया है फोर वाला, वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, छठी शताब्दी ईसा पूर्व कौन सा काल कहलाता था? छठी शताब्दी ईसा पूर्व जो है कौन सा काल कहलाता था? बढ़िया प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर इकतीस है, सभी लोग जवाब जो है देते हुए चलेंगे। इसका जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? तो भैया छठी शताब्दी ईसा पूर्व की अगर हम बात करते हैं तो ये बेसिकली आपका कहलाता था धार्मिक उत्तेजना का काल। ठीक है, कौन सा काल कहलाता था भाई? धार्मिक उत्तेजना का काल कहलाता था। तो ऑप्शन नंबर जितने लोगों ने यहाँ पर जवाब दिया है ऑप्शन नंबर फोर वाला, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा और सभी लोग यहाँ पर जवाब जो देने का प्रयास कीजिएगा। पूछा गया है भारत में जैन धर्म के संस्थापक बताइए कौन है। भारत में जैन धर्म के संस्थापक कौन है? चलिए सभी लोग बताते हुए चलेंगे भाई, भारत में जैन धर्म के संस्थापक कौन है। जवाब देखिए यहाँ पर धीरे धीरे सभी का आना शुरू हो गया है। तो जैन धर्म के संस्थापक महावीर स्वामी जी को ही माना जाता है। किसको मानते हैं भाई? महावीर स्वामी जी को ही मानते हैं। तो ऑप्शन नंबर जितने लोगों ने यहाँ पर जवाब दिया है दो वाला, वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक सर, अगला क्वेश्चन पूछा गया है बौद्ध धर्म में त्रिरत्न क्या इंगित करता है भाई? त्रिरत्न की अगर हम बात करते हैं बौद्ध धर्म में त्रिरत्न जो है क्या इंगित करता है? त्रिपिटक वैसे बोला जाता है बौद्ध धर्म में, बट यहाँ पर त्रिरत्न करके पूछ लिया गया तो कंफ्यूज मत होइएगा। अगर पेपर में आपके त्रिपिटक ही आएगा, आयोग ने इस क्वेश्चन को गलत कर दिया था, त्रिपिटक ही पूछा था, किया गया था, तो त्रिपिटक पूछा गया है, तो विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक, यही तीन पिटक हैं, तो ये चीज याद रखिएगा। ठीक है, ये क्लास अंत तक देखेंगे तो अगली क्लास मैथ की जो है चलेगी। ठीक है, तो इस क्लास को एटलीस्ट अंत तक देखिए, फिर अगली क्लास जो है मैथ के बारे में, मैथ की जो है चलाई जाएगी। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा और सभी लोग बताते हुए चलिएगा। पूछा गया है कि उस राज्य का नाम बताइए जिसने पहली बार युद्ध में हाथियों का इस्तेमाल किया था। देखो भाई, क्लास को स्किप कर रहे हो, क्यों स्किप कर रहे हो? कोई रीजन हो तो बताओ, नहीं समझ में आ रहा हो तो बताओ। आपके लिए क्लास जो इंपॉर्टेंट क्लास चलाई जा रही है भाई। उस राज्य का नाम बताइए जिस जो पहली बार जिसने युद्ध में हाथियों का इस्तेमाल किया था। तो चौंतीस नंबर में आपका हो जाएगा भाई मगध ने। ठीक है भाई, मगध ने किया था। तो ऑप्शन नंबर जितने प्राचीन काल में भारत में प्राय युद्ध में हाथियों का प्रयोग किया जाता था, लेकिन मगध के शासकों ने सबसे पहले जो है हथियार के रूप में हाथियों का जो प्रयोग है किया था। तो ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर जो है करेक्ट हो जाएगा सर। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछा गया है कि उस गणतंत्र का नाम बताइए जो छठी शताब्दी ईसा पूर्व जातियों का राज्य संघ था। चलिए भाई क्वेश्चन नंबर पैंतीस से सभी लोग बताते हुए चलिएगा। उस गणतंत्र का नाम बताइए जो छठी शताब्दी ईसा पूर्व जो है कह सकते हैं किसका भाई, छठी शताब्दी ईसा पूर्व जातियों का एक राज्य संघ था। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, जवाब देखिए आना शुरू हो गया है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा, तो भैया यहाँ पर हो जाएगा वज्जी। ठीक है, वज्जी यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सोलह महा, देखो जो छह सौ ईसा पूर्व यानी कि छठी शताब्दी की अगर हम बात करते हैं, छह सौ बीसी की बात करते हैं, तो ये बेसिकली आपका सोलह महाजनपद थे। ठीक है, उसमें वज्जी, गांधार, कौशल, अवंती, ठीक है, चैत्या, वन्या, आस्का, बहुत सारे आपके थे। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका जो दिया गया है दो वाला यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि जैनियों द्वारा अपने पवित्र ग्रंथों के लिए सामूहिक रूप से किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? जैनियों के द्वारा अपने पवित्र ग्रंथ ग्रंथों के लिए सामूहिक रूप से किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? क्वेश्चन नंबर छत्तीस से सभी लोग बताते हुए चलिएगा भाई। मैथ की क्लास जो है किस पे चलाते हैं? यूट्यूब पे ही चलाता हूँ भाई, इसके जस्ट बाद चलेगी मैथ की क्लास।
परेशान क्यों हो रहे हैं? डेली उन्नीस क्लास हो चुकी है, आज बीसवीं क्लास है मैथ की, ठीक है। तो मुझे ब्लेम मत करिए कि मैथ की क्लास आपकी क्यों नहीं ली। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, जवाब देखिए आना शुरू हो गया है। तो इसका जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा भाई? बिल्कुल सही बात है सर, यहाँ पर अंग, ठीक है, अंग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जितने लोगों ने अंग जवाब दिया ऑप्शन नंबर दो वाला, वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। क्लियर है? चलिए बहुत ही अच्छी बात है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा कि भाई निम्नलिखित में से किस मुद्रा में गौतम बुद्ध ने सारनाथ में अपना पहला उपदेश दिया था? चलिए सारनाथ में अपना पहला उपदेश जो है किस मुद्रा में दिया था, ये बढ़िया प्रश्न है। देखते हैं कितने लोग यहाँ पर सही जवाब देते हैं। बढ़िया प्रश्न है, सभी लोग यहाँ पर जवाब जो देते हुए चलिएगा। इस प्रश्न का जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही जवाब आ रहा है सर जी। क्वेश्चन नंबर हम बात करते हैं सैंतीस के बारे में, तो आपका ऑप्शन नंबर जिसका थ्री दिया गया धर्म चक्र मुद्रा, इसलिए इसको धर्म चक्र प्रवर्तन सूत्र बोलते हैं। तो धर्म चक्र मुद्रा यहाँ पर जो है करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये पॉइंट जो है बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, भूलिएगा मत। तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा और सभी लोग यहाँ पर जवाब जो देने का प्रयास कीजिएगा। देखते हैं कितने लोग यहाँ पर सही जवाब जो है देने का प्रयास करते हैं। कैवल्य कौन से धर्म से संबंधित है भाई? कैवल्य की अगर हम बात करते हैं तो कौन से धर्म से संबंधित है, सभी लोग बताते हुए चलेंगे। चलिए भाई साहब जवाब देखिए आना शुरू हो गया है। तो कैवल्य की अगर हम बात करें भाई, कैवल्य जो है आपका जैन धर्म से संबंधित है, ठीक है। किससे संबंधित है आपका? जैन धर्म से संबंधित है। तो यहाँ पर जितने लोग जैन धर्म जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। बहुत ही आसान से क्वेश्चन मिल रहे हैं, ठीक है। डिटेल में आपको करवाया जा रहा है, तो एटलीस्ट पूरे क्लास को अंत तक देखिए। बस एक ही रिक्वेस्ट रहती है, क्लास को अंत तक देखिए, ठीक है। फिर ही आप लोग को जो है मज़ा आने वाला है। फिर क्लास में आपको डेली बेसिस पर जुड़ेंगे, डेली बेसिस पर क्लास अंत तक लेंगे तो ही आप लोग को चीज़ें समझ में आएंगी। कौन सा बौद्ध ग्रंथ सोलह महाजनपदों का उल्लेख करता है भाई? कौन सा बौद्ध ग्रंथ जो है सोलह महाजनपदों का जो उल्लेख करता है? सभी लोग बताते हुए चलेंगे। इस प्रश्न का जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? जवाब देखिए आना शुरू हो गया और काफ़ी सारे लोग यहाँ पर देख पा रहा हूँ जवाब जो है बिल्कुल सही दे रहे हैं भाई साहब। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? तो क्वेश्चन नंबर सोलह की अगर हम बात उनतीस उनतालीस की बात करते हैं तो यहाँ पर अंगुत्तर निकाय, ठीक है, अंगुत्तर निकाय की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर ये जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जितने लोगों ने ऑप्शन नंबर जवाब दिया है सी वाला, वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। बहुत ही अच्छी बात है। काफ़ी लोग देखिए धीरे धीरे यहाँ पर जवाब जो है बिल्कुल सही दे रहे हैं कि भाई सोलह महाजनपदों में से किसकी राजधानी तक्षशिला थी? किसकी राजधानी जो है तक्षशिला थी? सभी लोग बताते हुए चलिएगा। चलिए मैथ की क्लास का लिंक देखिए मैंने दे दिया है, तो ये जब क्लास खत्म होगी उसके चार से दो से तीन मिनट बाद जो अगली अगली क्लास स्टार्ट हो जाएगी। चलिए भाई।
बिल्कुल आएगा जी। तो 16 महाजन भाई देखो जीके जीएस पूरे इंडिया में एक ही होता है, ठीक है। तो चाहे आप सीजी बीएड से हो, चाहे आप यूपी बीएड से हो, चाहे आप एमपी बीएड से हो, चाहे आप एचपी बीएड से हो, चाहे आप राजस्थान बीएड से हो, सबके काम आने वाला है। तो 40 में हो जाएगा भाई गांधार। 16 महाजनपदों में से किसकी राजधानी जो है तक्षशिला थी? तो गांधार की राजधानी जो आपकी तक्षशिला थी। तो ऑप्शन नंबर 4 यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है स्तूप, एक मिनट रुक जाइए भाई, यहाँ पर पूछा गया है स्तूप शब्द जो है, यहाँ पर देखिए क्या कह रहा है भाई, स्तूप शब्द गौतम बुद्ध के जीवन की निम्नलिखित में से किस घटना से संबंधित है? क्वेश्चन नंबर 41 से सभी लोग बताते हुए चलिएगा। स्तूप शब्द गौतम बुद्ध जी की जो है किस घटना से संबंधित है? स्तूप की बात करते हैं। अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले स्तूप के बारे में बताया था। तो स्तूप एक कह सकते हैं अर्धगोलाकार संरचना होता है जहां बौद्ध अवशेषों को रखा गया है। और स्तूप शब्द जो है बेसिकली मृत्यु से संबंधित है। किससे संबंधित भाई आपकी? मृत्यु से संबंधित है। तो यहाँ पर जितने लोगों ने यहाँ पर जवाब दिया मृत्यु, वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा सर। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछा गया है, बौद्ध धर्म महायान और हीनयान में किस शासक डॉट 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 के शासनकाल के दौरान विभाजित हुआ था? किस शासक के शासनकाल के दौरान जो है विभाजित हुआ था? चलिए भाई, इस प्रश्न का जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर देख सकते हैं 42 है। तो भाई 42 की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर जो सही उत्तर आपका हो जाएगा कनिष्क, ठीक है। मैं आपको समझाता हूँ इसके बारे में। जो चौथी बौद्ध संगीति हुई थी वो कनिष्क के शासनकाल में हुई थी, कश्मीर में कुंडलवन में किया गया था, ठीक है। और वहीं पर जो है बौद्ध धर्म महायान और हीनयान में बढ़ गया था। तो कई बार आपके पेपर में ये भी आता है कि जो है महायान और हीनयान में जो है कब बटा था, तो चौथी बौद्ध संगीति में बटा था। तो ऑप्शन नंबर जितने लोगों ने यहाँ पर जवाब दिया है ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक बताइए कौन है? वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक फटाफट बताते हुए चलेंगे। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अंत तक देखने का प्रयास करो भाई। छोटी छोटी क्लासेस आप लोग के लिए चला रहा हूँ, अंत तक देखते रहोगे तो आप लोग को जो है फायदा मिलने वाला है भाई। वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक बताइए कौन है, तो 43 का जो सही उत्तर आपका हो जाएगा कणाद है। कौन है भाई? कणाद। ऑप्शन नंबर जितने लोगों ने यहाँ पर 3 जवाब दिया कणाद, वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि बौद्ध धर्म के अधिकांश ग्रंथ किस भाषा में लिखे गए हैं भाई? बौद्ध धर्म जी के जो अधिकांश ग्रंथ है किस भाषा में लिखे गए हैं, सभी लोग बताते हुए चलिएगा। इस प्रश्न का जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा भाई, 44 नंबर क्वेश्चन है। यहाँ पर देखिए सबको पता है भाई पाली भाषा में, ठीक है। बौद्ध धर्म के अधिकांश ग्रंथ जो आपके पाली भाषा में लिखे गए हैं, तो पाली यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक सर। अगला क्वेश्चन है 45, किन्हें एशिया का प्रकाश भी कहा जाता है भाई? एशिया का प्रकाश, एशिया का लाइट हाउस किसको कहा जाता है? कई बार आपको पढ़ाया गया है, शेयर करते रहो, संख्या कम नहीं होनी चाहिए भाई।
एटी एशिया का लाइट हाउस जो है किसको कहा जाता है? Light of light of Asia, तो इनको जो है गौतम बुद्धा जी को कहा जाता है, गौतम बुद्ध जी को कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि भाई महावीर जी का जन्म कहाँ पे हुआ था? महावीर जी का जो जन्म है कहाँ हुआ था? सभी लोग बताते हुए चलेंगे। क्वेश्चन नंबर छियालीस का जो सही उत्तर आपका हो जाएगा भैया ऑप्शन नंबर थ्री, कुंडग्राम में हुआ था। महावीर जी का जो जन्म है आपका कहाँ हुआ था? कुंडग्राम में हुआ था। तो कुंडग्राम यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बौद्ध साहित्य किस भाषा में लिखी गई थी? बौद्ध साहित्य जो है किस भाषा में लिखी गई थी? संस्कृत, पाली, ब्राह्मी, प्राकृत। ये क्वेश्चन जब भी आएगा तो आप आंख बंद करके पाली टिक करो भैया। बौद्ध साहित्य जो है पाली भाषा में लिखा गया था। तो ऑप्शन नंबर जितने लोगों ने यहाँ पर जवाब दिया है दो वाला, वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है सर, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा और सभी लोग यहाँ पर बताते हुए चलिएगा कि कौन सा स्थान गौतम बुद्ध से संबंधित नहीं है। कौन सा स्थान जो है किससे संबंधित है भाई? गौतम बुद्ध जी से जो है संबंधित नहीं है। इस प्रश्न का जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा भाई? अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो यहाँ पर देखिए सारनाथ में पहला उपदेश दिया तो संबंधित है, बोध गया में उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, कुशीनगर में मृत्यु हुई थी, पावापुरी जो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा भाई। भगवान गौतम बुद्ध से जो यहाँ पर पावापुरी, क्योंकि पावापुरी में महावीर स्वामी जी का संबंध है, पावापुरी में जो है आ, कह सकते हैं पावापुरी संबंधित है, क्योंकि उनका जो है मृत्यु से पहले अपना पहला उपदेश वहां पे दिया था। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर जो है करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जैन धर्म का सबसे महत्वपूर्ण आधारभूत सिद्धांत क्या माना जाता है भाई? जैन धर्म का सबसे महत्वपूर्ण आधारभूत सिद्धांत क्या माना जाता है? क्वेश्चन नंबर उनचास है, सभी लोग इसका जवाब जो देते हुए चलेंगे। उनचास नंबर क्वेश्चन का जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा भाई? क्वेश्चन नंबर उनचास है, बिल्कुल सही जवाब आ रहा है सर जी। तो जैन धर्म का सबसे महत्वपूर्ण आधारभूत सिद्धांत जो है क्या माना जाता है? तो यहाँ पर अहिंसा, ठीक है, जितने लोगों ने अहिंसा जवाब दिया ऑप्शन नंबर दो वाला, वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया कि बुद्ध का जन्म जो है आपका कहाँ पे हुआ था? बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? क्वेश्चन नंबर पचास है, सब लोग बताते हुए चलिएगा। तो भैया गौतम बुद्ध जी का जो जन्म है वो कहाँ हुआ था? वैशाली, लुम्बिनी, कपिलवस्तु या पाटलिपुत्र? तो लुम्बिनी में हुआ था। कई बार आपको पढ़ाया गया भाई गौतम बुद्ध जी का जो जन्म है कहाँ हुआ था भाई? दक्षिण नेपाल के लुम्बिनी में शाक्य शाही परिवार में हुआ था। तो ऑप्शन नंबर जितने लोगों ने यहाँ पर जवाब दिया दो वाला करेक्ट हो जाएगा। कब हुआ था भाई? पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व जो इनकी बताया गया है जन्म। अगला क्वेश्चन है, गौतम महर्षि गौतम का संबंध किस भारतीय दर्शन? देखिए ये महर्षि गौतम अलग है, गौतम बुद्ध अलग है। तो महर्षि गौतम का संबंध किस भारतीय दर्शन से है? चलिए भाई, महर्षि अक्षपाद गौतम इनका पूरा नाम था। अभी मैंने आपको बताया था महर्षि अक्षपाद गौतम, इनका जो है संबंध है आपका न्याय से है, ठीक है, न्याय दर्शन से है साथियों। तो ऑप्शन नंबर जितने लोगों ने यहाँ पर थ्री जवाब दिया न्याय दर्शन, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, सातवीं शताब्दी के प्रारंभ के साथ थानेश्वर और कन्नौज के सिंहासन पर कौन बैठा भाई? सातवीं शताब्दी के प्रारंभ के साथ थानेश्वर और कन्नौज के सिंहासन पर कौन बैठा? क्वेश्चन नंबर बावन है, जवाब देखिए आना शुरू हो गया है। तो यहाँ पर कौन बैठा भाई? हर्षवर्धन बैठे। कौन बैठे? हर्षवर्धन। जितने लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर जवाब दिया हर्षवर्धन, वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे।
अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि भगवान महावीर स्वामी की शिक्षाओं के संकलन को क्या कहा जाता है? भगवान महावीर के की शिक्षाओं के संकलन को क्या कहा जाता है? तो तिरपन नंबर क्वेश्चन का जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा भाई? तिरपन में आपका हो जाएगा भाई आगम सूत्र, ठीक है, आगम सूत्र कहा जाता है। चलिए, भगवान महावीर की शिक्षाओं के संकलन को आगम सूत्र कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, डॉट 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 का युद्ध तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व सिकंदर महान द्वारा राजा पोरस के विरुद्ध लड़ा गया था। चलिए क्वेश्चन नंबर चौवन है, सभी लोग बताते हुए चलिएगा। कौन सी लड़ाई भाई, इसको हम लोग अभी इसको पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, तो सभी लोग बताते हुए चलेगा कौन सी लड़ाई जो लड़ी गई थी। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर चौवन है, जवाब देखिए आना शुरू हो गया है। तो हाइडेस्पीज बोलते हैं, या इसके अलावा आप लोग इसको झेलम या तो वितस्ता की नदी के किनारे लड़ाई तो वितस्ता की लड़ाई भी बोलते हैं। तो हाइडेस्पीज यहाँ पर जो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। भगवान गौतम बुद्ध के जीवन काल के दौरान सातवीं और छठी शताब्दी ईसा पूर्व में कितनी महान शक्तियाँ या महान जनपद अस्तित्व में थी? तो ये तो आसान है भाई, आप लोग को पता है भाई कितने जनपद थे, महाजनपद कितने थे। <coughs> माफ कीजिएगा, क्वेश्चन नंबर पचपन है, जवाब देखिए आना शुरू हो गया। तो सोलह महाजनपद थे, तो ऑप्शन नंबर ए साथियों यहाँ पर जो है करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राजशाही राज्यों में से एक नहीं है जो कि सातवीं और छठी शताब्दी के शुरुआत में या शुरू में ईसा पूर्व भारत में मौजूद था? छठी सदी ईसा पूर्व भारत में मौजूद था, सभी लोग बताते हुए चलेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर आपका छप्पन है, जवाब देखिए आना शुरू हो गया है। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा भाई वैशाली। वैशाली की देखिए अगर हम बात करते हैं भाई यहाँ पर, तो ये जो वैशाली है यहाँ पर ये जो है मौजूद नहीं था, तो ऑप्शन नंबर जो इसका दो दिया गया बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए भाई अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा और सभी लोग बताते हुए चलिएगा। साख्य दर्शन संप्रदाय की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? साख्य दर्शन संप्रदाय की स्थापना जो है किसके द्वारा की गई थी? वैशाली को ही वज्जी बोलते हैं, ठीक है। चलिए इस प्रश्न का जवाब देखिए आना शुरू हो गया है। तो कपिल, साख्य दर्शन की अगर हम बात करते हैं तो कपिल जी के द्वारा, कपिल मुनि के द्वारा किया गया था, तो ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर जो है करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। दो ऑप्शन जो यहाँ पर दिया गया है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्राचीन भारत में कितने शक्तिशाली महाजनपद मौजूद थे? प्राचीन भारत में कितने शक्तिशाली महाजनपद मौजूद थे? क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है, जवाब देखिए आना शुरू हो गया है। तो भैया अट्ठावन का जो सही उत्तर आपका हो जाएगा, प्राचीन भारत में वही सिंपल सा क्वेश्चन है, सोलह महाजनपद मौजूद थे, तो सोलह सोलह जितने लोग जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है सर। सोलह महाजनपद मौजूद थे।
निम्नलिखित में से कौन सी साइट जो है गौतम बुद्ध के जन्म से जुड़ी है? कौन सा साइट मतलब प्लेस, ठीक है, कौन सा प्लेस जो है गौतम बुद्ध के जन्म से जुड़ा? भाई सारनाथ में उन्होंने पहला उपदेश दिया था, कुशीनगर मृत्यु हुई थी, बोध गया में ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। तो लुम्बिनी जितने लोग जवाब दिए हैं, ठीक है, जितने लोगों ने यहाँ पर लुम्बिनी जवाब दिया है ऑप्शन नंबर दो वाला, वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ये जो है उनके जन्म से जुड़ा हुआ है। अगला क्वेश्चन है, धार्मिक ग्रंथ त्रिपिटक किस धर्म ग्रंथ से संबंधित है? त्रिपिटक जो है किस धर्म से संबंधित है? त्रिपिटक अभी मैंने आपको बताया, त्रिपिटक, विनय पिटक, सुत्त पिटक, अभिधम्म पिटक बौद्ध धर्म से संबंधित है। तो बौद्ध धर्म यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। जितने लोगों ने यहाँ पर बौद्ध धर्म जवाब दिया है वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन पूछा गया कि हर्यक वंश का शासक अजात शत्रु किसका पुत्र था? Whose son was Ajatashatru the ruler of Haryanka dynasty, ठीक है, उदयन का था, अनिरुद्धा का था, बिंबिसार का था या नागदशक का था? क्वेश्चन नंबर इकसठ है, सभी लोग बताते हुए चलिएगा। इसका जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? इकसठ में अगर देखा जाए तो बिंबिसार का था, ठीक है। जितने लोग यहाँ पर बिंबिसार जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। बिंबिसार का था तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर साथियों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन नंद वंश का अंतिम शासक था? भाई नंद वंश का अंतिम शासक कौन था? क्वेश्चन नंबर बासठ है, सभी लोग बताते हुए चलिएगा। तो भाई अगर हम बात करते हैं नंद वंश के बारे में तो चौथी शताब्दी ईसा पूर्व के दौरान भारत में जो उत्तरी भाग है उसमें नंद वंश का राज शासन था और इसका जो अंतिम शासक था घनानंद था। धनानंद भी लिखा गया है, घनानंद कर लो, अंतिम राजा था, ठीक है। अगर हम बात करते हैं पांडुका के बारे में, पांडुका जो है दूसरा दूसरे राजा थे इसके, ठीक है। गो गोवी शाड़क की गोवी शाड़क की बात करते हैं तो ये जो है छठवें राजा थे। कैवर्त की बात करते हैं तो कैवर्त जो है आठवां राजा था। अंतिम राजा घनानंद थे, तो ये चीज़ याद रखिएगा, धनानंद धनानंद, ठीक है। हर्यक वंश से पहले से मगध के पहले शासक थे। हर्यक वंश से मगध के पहले शासक बताइए कौन थे भाई? हर्यक वंश से तो भाई बिंबिसार आप सभी को पता है हर्यक वंश का संस्थापक थे और तो यहाँ पर इस वजह से पहले शासक भी हो जाएंगे मगध के। तो ऑप्शन नंबर जितने लोग यहाँ पर जवाब दे रहे हैं बिंबिसार, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। अजात शत्रु बिंबिसार का पुत्र था, ये भी याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर जितने लोग यहाँ पर जवाब दिया है थ्री वाला, वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि चौथी शताब्दी ईसा पूर्व मगध की राजधानी थी। भाई मगध की राजधानी चौथी शताब्दी ईसा पूर्व क्या थी? फटाफट बताते हुए चलेंगे। क्वेश्चन नंबर चौंसठ का जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? तो भाई मगध की अगर हम बात करते हैं तो राजगृह, मगध की पर शासन करने वाले जो पहले शासक थे बृहदत्त थे, ठीक है। उन्होंने पहले राजगृह, गिरिव्रज, राजगीर इसको जो है बनाया था राजधानी। बाद में जो है पाटलिपुत्र स्थानांतरित किया था किसने? उदयन ने। किसने किया था भाई? कई बार आपके पेपर में आता है भाई किसने किया था, तो उदयन ने किया था। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा गया आपसे यहाँ पर कि चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में मगध की राजधानी डॉट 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 स्थानांतरित कर दिया गया था। भाई बताइए सही, बाद में उदयन ने कब कहाँ पे किया था? अभी जस्ट आपको बताया गया, फिर लोग स्किप कर रहे हैं, क्यों भैया मज़ा नहीं आ रहा है क्या? पीडीएफ इतने बढ़िया बढ़िया डिजाइन करके आपको दिया जा रहा है, पढ़ाई भी बढ़िया जा रहा है, उसके बाद भी यहाँ लोग सिलेक्शन भी पा रहे हैं। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, option number four Pataliputra Patna, option number जिसका लिया गया फोर वाला, यहाँ पर ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो पीडीएफ आपको बिल्कुल फ्री में चाहिए तो हमारे Telegram ग्रुप से जुड़ो, मिलता रहेगा। और आप लोग जो है एटलीस्ट जो है अभी अभी अगली क्लास जो मैथ की चलेगी, आप चाहते हो मैथ वाली क्लास में आना तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में लिंक दिया गया है, तो आप लिंक पे क्लिक करके जो है मैथ वाली क्लास में आ जाइए। ठीक है, मैथ की क्लास में ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पहुँचिए, जो कल जहाँ पे छूटा था उसके आगे हम लोग जो है कवर करने का प्रयास करेंगे। तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद जय भारत। मिलते हैं आप सभी से मैथ वाली क्लास में। तो फटाफट मैथ वाली क्लास में आप सभी लोग जो है पधारिए। धन्यवाद, मिलते हैं आप सभी से।